हावर फिक्स सैंसंग नौट 20 कॉल डिस्प्ले नौट शोविंग प्रॉब्लम नमस्कार दोस्तों स्वागर अब सभी काति किराच योट्यूब चैनल पर तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जो है अपने सैंसंग के डिवाइस में कॉल not showing problem solve कैसे कर सकते हैं यहाँ पर दोस्तों problem क्या हो रहा है हमें जवेजी call आते हैं तो call पर call आने पर दोस्तों तो शो नहीं होते डिस्प्ले पर ठीक है इस तरह के का प्रॉब्लेम यहाँ पर हो रहे हैं तो अगर दोस्तों आपको भी यह प्रॉब्लेम हो रहा है तो इस वीडियो को अंतक जरू देखेगा मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर कैसे इस प्रॉब्लेम को फिक्स करना है गार्डिंग पर आप हमीं ट्विटर पर फोलो करके मेसेज कर सकते हैं चलिए वीडियो शुरू करते हैं सबसे पहले दोस्तों यहाँ पर आपको करना क्या आए आप दोस्तों एक बार मोबाइल को रिश्टार्ट करके देखें ठीक है अगर रिश्टार्ट से कम बन जाते ह बाद भी दोस्तों प्रॉब्लम सॉल्फ नहीं हो रहा है तो जाए दोस्तों आपने मोबाइल के सेटिंग पर जाने के बाद दोस्तों आपको यहाँ पर स्क्रॉल डाउन करना है एप्स पर जाना है और उसके बाद आपको स्क्रॉल डाउन करते हुए नीचे आ जाना है ठी data clear करने के बाद दोस्तों आपको जाना है permissions पे और सारे permissions allow कर देना है सारे permissions allow करने के बाद दोस्तों आप अपने device को restart करें और चेक करें करके देखे solve हो चुका और अपका problem ठीक है और Samsung के device में दोस्तों कुछ इस तरीके का इंटरफेस का सेटिंग भी होते हैं जो कि मैं आपको शूर करके अभी बताऊंगा ठीक है तो ठीजोस पर क्लिक करते हुए सेटिंग पर जाएंगे और यहाँ पर दोस्तों कॉल बेगराउंड पर जाके लेयाउट चेक करेंगे लेयाउट दोस्तों कुछ इस प्रकार से भी आप सेट कर सकते ठीक है लेयाउट दोस्तों आप अपने हिसाब से सेट कीजिए और यहाँ पर आप देखें कॉल डिस्प्ले वाइल यूजिंग एप्स तो इसको भी आप यहाँ पर सेट कीजिए फूल स्क्रीन चाहिए कॉल पॉप आप चाहिए या फिर मीनी पॉप आप चाहिए ठीक है तो इस तरिके से आप यहाँ पर सेट कर सकते हैं अगर आप यह सब सेटिंग सेट कर देतें तो अच्छे से काम कर जाएगा प्रोब्लेम सेटillon गान्यवरुलंपॉर setting पर जाके दोस्तों आपको scroll down करना है software update पर click करना है और mobile software update कर देना है mobile software update करते हुए दोस्तों आपको ने problem solve हो जागा by any chance software update के बाद भी problem आ रहा है तो आप दोस्तों mobile पे default यहाँ पे कुछ application यूज़ करना होगा जैसे कि default dialer true color तो true color को एसे डिफॉल्ट डाइलर आप यूज कीजिए तो इससे काम बन जाएगा कुछ दिन के लिए ठीक है जब तक कि नेक्स वफिर अपडेट नहीं आते तब तक आपको यूज करना है नेक्स वफिर अपडेट में 100% सॉल्फ हो जाएगा प्रॉब्लेम तो इस तरह के से कॉल डिस्प्ले नौट शोरिंग प्रॉब्लेम फिक्स कर सकते हैं उमीद करते हैं आपको यह वीडियो पसंद आओगा तक्स्राइब कर वाचिछ